तब से रुपया और चीता दोनों बहुत थेजी के साथ भाग रहे हैं दोनों में कमसीशन चल रहा है कौन कितना थेज भागेगा डालर के मुकाबले रुपया 83 का हो गया मुझे यादे प्रधान मंत्री जी ने कहा था कि जब रुपय का रुपय की कीमत गिरती है तो सरकार की डिली में मोधी वीपी सरकार की भी कीमत गिर रही है उन्होंने कहा था जब रुपय की कीमत गिरती है आज बहुत बड़ी चुनोती से इंदोस्तान गुजर रहा है और आप मीडिया के मित्रों को ये जानना जरूरी है साड़े छे लाख करोर की संपत्ती भारत की बेची जा रही है रेल बेचा जा रहा है, सेल बेचा जा रहा है, कोल इंडिया बेचा जा रहा है, बीपी सील बेचा जा रहा है, सड़क बेची जा रही है नगर निकाय का चुनाओ, आम आदमी पार्टी पूरी मजबूती के साथ लड़ेगी, सभी सीटों पर लड़ेगी, नगर निगमों में, नगर पालिकाओं में, नगर पंचायतों में, जितने भी सभासत के सीट हैं, जितने भी चेर्मेन के सीट हैं, सारी सीटों पर हम लोग चुनाव लड़ेंगे आम आदमी पार्टी माइक्रो लेवल पे अपना संगठन बना रही है वाड स्तर पे कमेटियां हमारी बन गई है उसके नीचे बूठ पे भी बहुत सारी जगों पे बन गई है अब उसके नीचे महला प्रभारी हम बना रहे हैं यह महला प्रभारी का तीस घरों के उपर एक महला प्रभारी बनाने का है आम तोर पे इसको आप समझ सकते हैं कि जैसे पन्ना प्रभारी बना रही है भारती जन्ता पार्टी ने बनाया है आम आदमी पार्टी महला प्रभारी बना रही है पूरे उत्तर प्रदेश के नगरिये छेत्रों में और उनका काम होगा कि उन तीस पचीस तीस घरों में अपना जन्संपर्ग बना के रखना पार्टी की विचार धारा को पहुंचाना